गुड मोर्निंग स्टुडेंस, इन टुडेस साइंस क्लास, वी आर गोईंग टु स्टडी चैप्र थ्री, फूड, यानि खाना, पार्ट वन में हमने फूड फूर एनरजी, यानि एनरजी गीविंग फूड के बारे में जाना था, कि ऐसे कौन-कौन से फूड है, जिसमें से हमें क्या मिलती है, एनरजी मिलती है, क्या मिलती है, एनरजी, सीरियल्स, लाइक राइस, वीट, मैज, और बाजरा, यह कुछ एसे सीरियल्स है, जिसमें से हमें क्या मिलती है, एनरजी मिलती है, next food for growth यानि एसे कौन-कौन से food है जिसको खाने से हम grow हो पाते हैं बढ़ पाते है pulses like dals, peas, beans and grams ये कुछ एसे pulses है जिसको खाने से हम grow हो पाते है तो इसी तरह meat यानि mass एक्स, फीस, मिल्क ये कुछ एसे फूड है जिसको खाने से भी हम ग्रो हो पाते हैं next food for health health यानि स्वास्थिय हमारे health के लिए एसे कौन-कौन से फूड है जिसको खाने से हम healthy रह पाते हैं जैसे कि fruit and vegetables जिसको खाने से हम healthy रहते हैं तो यहां तक हमने आगे के parts में देख लिया है आज का जो हमारा topic है वो है growing food growing food the plants we grow for food are called crops crops यानि फसले एसे plants यानि पोदे जिसको हम खाने के लिए उसको ग्रो करते हैं यानि उसको उगाते हैं तो एसे plant को क्या कहां जाता है एसे plants को क्या कहां जाता है crops कहां जाता है यानि फसले कहां जाता है आप लोग picture में देख सकते हो wheat crop यानि गेहुं की फसले picture में देख सकते हो wheat crop यानि गेहुं की फसले एसे plants जिसको हम खाने के लिए उसको ग्रो करते हैं उसको उगाते हैं तो एसे plants को क्या कहां जाता है क्रोप्स कहां जाता है क्या कहां जाता है क्रोप्स यानि फसले पिक्चर में देखिए ये जो क्रोप है वो है राइस क्रोप राइस क्रोप यानि जो चावल की फसले होती है वो and यह जो crop है वो है maze crop maze crop क्या है maze crop and आप लोग picture में देख सकते हो यह जो crop है वो है wheat crop wheat यानि गेहूं crop यानि फसल है, गेहूं की फसल है यानि जिस plants को हम जो पोदे होते है जिस plants को हम खाने के लिए उनको grow करते हैं, यानि उनको उगाते हैं, उसे क्या कहां जाता है, crops कहां जाता है, फसले कहां जाता है The seeds of different plants are sown at different times, different plants यानि जो विबिन प्रकार के जो पोदे होते हैं, उनके जो seeds यानि जो बीज होते हैं, उनको different times यानि अलग-अलग समय पर उनको sown यानि बोए जाते हैं जैसे की wheat crop, rice crop, maize crop, तो ये फसले जो होती हैं, वो different times पर होती हैं, अलग-अलग समय पर ये फसले होती हैं कुछ फसले ऐसी होती हैं, जो summer season में ही होती हैं, तो कुछ फसले ऐसी होती हैं, जो winter season में होती हैं, यानि जो फसले जिस season में होती हैं, उस season में उनको, उनके जो seeds होते हैं, प्लांस के जो different plants यानि विभिन प्रकार के जो पोदे होते हैं उनके जो seeds होते हैं उनको उस time पर बोये जाते हैं राइस, for example, is sown in the rainy season जैसे कि राइस क्रोप, राइस क्रोप यानि जो चावल की फसल होती है वो, चावल की फसल चावल की फसल जो है, वो rainy season में होती है कौन सी season में? rainy season में यानि चावल, राइस के जो seeds होते हैं, चावल के जो beege होते हैं उनको rainy season में, rainy season यानि बाइस की जो रूतू होती है वो राइस के जो seeds होते हैं, उनके जो beege होते हैं, उनको rainy season में बोए जाते हैं राइस क्रोप यानि जो चावल की फसल होती है, वो rainy season में ही होती है इसलिए राइस के जो seeds होते हैं, राइस के जो beege होते हैं, उनको rainy season में ही बोए जाते हैं wheat is sown in autumn, wheat यानि गेहूं, wheat crop यानि गेहूं की फसल हैं तो उनके seeds, wheat के seeds, seed यानि बीज, तो wheat के seeds यानि गेहूं के जो beege होते हैं, उनको autumn season में ही बोए जाते हैं different types of crops, यानि जो अलग-अलग प्रकार की जो फसल होती हैं, वो different types, यानि अलग-अलग समय पर होती हैं जैसे कि हमने rice crop के बारे में देखा, wheat crop के बारे में देखा, यानि जिस season में जिस तरह की फसल होती हैं, तो उनके seeds, यानि उनके बीज, उस season में बोए जाते हैं seeds are sown after plowing, plowing यानि खेरना, जमिन को खेरते हैं बाद में seeds को क्या किया जाता हैं, बोया जाता हैं, बीज को बोया जाता हैं तो बीज को बोढ़ने से पहले, जमिन को क्या किया जाता हैं, खेरा जाता हैं, बाद में seeds को, यानि जो बीज होते हैं, उनको बोये जाते हैं when crop plants are ready, they are cut and gathered, जैसे की हमने आगे देखा, कि different types of crops, यानि जो अलग अलग प्रकार की जो फसले होती हैं, वो different times, यानि अलग अलग times पर होती हैं तो first क्या किया जाता हैं, उनके जो seeds होते हैं, उनके जो beach होते हैं, उनको जमिन के अंदर बोये जाते हैं फिर वो seeds को water यानि पानी मिलता हैं, उनको sunlight मिलती हैं, सुर्या का प्रकाश, sunlight मिलती हैं तो वो seeds में से, seeds जो है, वो plants में बदल जाते हैं, जैसे ही दिन बितते जाते हैं, वो plants यानि जो पोदे होते हैं, वो बड़े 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 होते जाते हैं for या fifth month तक, वो crops ready हो जाता हैं, आप लोग first picture में देख सकते हो, जो बाजरे की फसल है, जैसे ही बाजरे की फसल ready हो जाती हैं, तो उसको क्या किया जाता है, कट किया जाता है आप लोग देख सकते हो, first picture में, बाजरे की फसल ready हो गई है, एंड उसको कट किया जाता है, तो जैसे ही फसल ready हो जाती है, तो उसको क्या किया जाता है, कट किया जाता है एंड उसको gathered, यानि इकठा किया जाता है, क्या किया जाता है, इकठा किया जाता है, दीस इस कोल्ड हर्वेस्टिंग, यानि क्रोप प्लांस, फसल के जो प्लांस होते हैं, जो पोदे होते हैं, वो जब ready हो जाते हैं, तब उनको क्या किया जाता है, कट किया जाता है, एंड उसको gathered यानि इकठा किया जाता है जब फ़सल ready हो जाती है तब उसको cut किया जाता है तो इस process को क्या कहा जाता है क्या कहा जाता है Harvesting The seeds of cereal plants are separated from the plants and cleaned सीरियल्स लाइक बाजरा वीट मैज राइस यह सब क्या है सीरियल्स है क्या है सीरियल्स आप लोग फर्स्ट पिक्चर में देख सकते हो बाजरे की फसल जैसे ही रेडी हो जाती है तो उसको कट किया जाता है उसको गैदर्ड यानि उसको इकठा किया जाता है तो इस प्रोसेस इसको क्या कहां जाता है, हार्वेस्टिंग कहां जाता है, क्या कहां जाता है, हार्वेस्टिंग, फिर बाद में क्या किया जाता है, जो थ्रेसर मसीन होता है, उससे उनके जो सीट्स होते है, उनके जो बीज होते है, उसको सेपरेट, यानि अलग किये जाते है, थ्रेसर मसीन स क्या किया जाता है बाजरे के जो seeds यानि उनके जो दाने होते हैं उनको separate यानि उनको अलग वो दाने को अलग किये जाते है थ्रेसर मसिन से यानि उनको cleaned यानि वो seeds यानि जो दाने होते हैं उनको cleaned साफ किये जाते हैं पल्सिस और seeds which grow inside pods यानि fruit पल्सिस जिसके बारे में हमने आगे देख लिया है पल्सिस लाइक ग्राम्स बीन्स डाल्स पीस तो यह सब क्या है पल्सिस है क्या है पल्सिस तो उनके जो seeds जो होते हैं वो grow inside pods pods यानि जो फली होती है उनके अंदर उनके seeds जो है वो क्या होते है grow होते है आप लोग second picture में देख सकते हो pod यानि जो उसके अंदर क्या होते है seeds होते है बीज होते है तो pod यानि जो उपर का cover होता है green color का आप लोग देख सकते हो उपर का cover है and उसके अंदर क्या है seeds यानि बीज है तो जो उपर का जो pod यानि उपर की जो फली उपर का जो cover होता है उसके अंदर seeds जो होते हैं वो grow होते हैं यानि वो बड़े होते हैं उसके अंदर the pots are picked and the seeds taken out जैसे ही pots के अंदर seeds यानि जो बीज होते हैं वो ready हो जाते हैं तो उसको picked यानि तोड़ा जाता है उनके pots को तोड़े जाते हैं and उसके अंदर से उनके जो seeds होते हैं उनको taken out यानि बाहर निकाले जाते हैं tea, vegetables and fruit are also picked when they are ready tea, vegetables like tomatoes, brinjals, fruits like strawberries, apples जब ये ready हो जाते हैं यानि जब ये पक जाते हैं तब उसको picked यानि उनको तोड़े जाते हैं आज का हम यहां तक रखते हैं next part में हम from fields to markets उनके बारे में देखेंगे कज़एह हैं यहां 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 बादसी हैं यहां Л